Hi, this is Renuka, your quant and reasoning faculty. So आज हम CSIR SO/ASO का जो 350 मार्क्स टोटल की प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं, तो कल हमने 150 मार्क्स की प्रिपरेशन की बात करी थी, आज 200 मार्क्स की प्रिपरेशन की बात करेंगे। इसके प्रीवियस वीडियो में 230 टू 250 मार्क्स का टारगेट का जो स्ट्रैटेजी प्लान करी थी वो आप देख सकते हो। बट आज का मतलब कल का वीडियो में हमने 150 मार्क्स की प्रिपरेशन की प्लान करी थी, ठीक है। आज जो 200 होगा वो क्या होगा, 100 यहाँ से यानी हिस्ट्री, पॉलिटी और करंट इवेंट्स, उसके बाद यहाँ से 50 जो जनरल साइंस हो गया या फिर इकोनॉमिक सोशल डेवलपमेंट ये हो गया, और ये एक पार्ट हो गया जो management of principles and practices और नेशनल ज्योग्राफी, ठीक है। तो एक एक करके हम समझेंगे। पहले मैं आपको बता देती हूँ, डायग्राम जो कल मैंने आपको बताया था वैसे ही रहेगा इसमें भी। कल के वीडियो में क्या था, ज़्यादातर आपको समझने की चीज़ें थी, जो इंग्लिश था वो समझना था, मतलब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो वो एनफ है। जैसे क्वांट, रीजनिंग, ये सब समझने की चीज़ें हैं। डिसीजन मेकिंग, एथिक्स, ये भी मैंने आपको समझा दिया है जो जो इम्पोर्टेंट था, ठीक है। बट आज के जो भी टॉपिक्स है वो ज़्यादातर याद रखने वाले हैं, जैसे हिस्ट्री हो गया या फिर ज्योग्राफी हो गया, है ना। तो इनको रटने रटने का तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगी, ज़्यादातर मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी कि अगर आप समझ जाते हो ईच एंड एवरी टॉपिक को तो आप इजीली उसको आंसर कर सकते हो, चाहे किसी भी तरह का आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा हो। मैंने आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट्स यहाँ पे मैंने अंडरलाइन करके रखा हुआ है, बट पहले आपको मैं समझा देती हूँ कि यहाँ तक इस डायग्राम को कैसे करना है। ये तो आज भी करना है, बट कैसे करना है मैं पहले आपको वो समझा देती हूँ, ठीक है। जैसे पहले आपको, जैसे मैंने आपको कहा, हर चीज़ को समझने की ज़रूरत है। ईच एंड एवरी टॉपिक को आप समझने की कोशिश करो और उसके बाद आपको क्या करना है, हाईलाइट करना है उन टॉपिक्स को जो आपने कवर कर लिया है। मैं आपको रीड करने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगी, इससे दो प्रॉब्लम्स हो सकती है। क्या, जैसे ये आपको हेल्प नहीं करेगा कोई कि आपको वो चीज़ याद रहे। फॉर एन एग्जाम्पल आपके हिस्ट्री के डेट्स हो गए, जैसे मान लो आपने कोई डेट याद रखा 1956 हो गया, आपको ऑप्शन में देंगे, चार ऑप्शंस होंगे, 1956 भी होगा, 55 होगा, 54 होगा, ऐसे करके आसपास के डेट्स आपको दे देंगे, सो that आप कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। ये हो सकता है। और एक चीज़ हो सकता है, ये सिर्फ पढ़ने से आपका ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ आपका कवर हो जाए, ठीक है। जैसे मान लो नेचुरल डिजास्टर हो गया, एक टॉपिक आपने उठाया, इसको समझने की कोशिश करो। जो भी आपको यहाँ पे समझा रहे हैं तो आपको इस तरह से समझा रहे हैं कि वो आपको ये हेल्प करेगा कि आपको उस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप आंसर कर सको। इसके लिए थोड़े आपको एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि देखो आप सर्च करोगे तो आपको ये देखना है कि कौन आपको डायग्राम या शॉर्ट नोट्स के जरिए समझा रहे हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे आप मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स ये टॉपिक उठा लो, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, देखो आपको कोई इस तरह से समझा रहे हैं कि देखो प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट क्या होते हैं कि इनको चार पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। ये हो गया प्लानिंग, फिर एक पार्ट हो गया ऑर्गेनाइजेशन, फिर हो गया क्या ऑर्गेनाइजिंग, फिर डायरेक्टिंग, फिर कंट्रोलिंग। इस तरह से चार पार्ट्स में ऐसे करके डायग्राम भी हो गया, आपको समझ में भी आएगा, ना कि इस तरह से ऐसे जैसे गिवन है यहाँ पे वैसे ही लिख के आपको समझा रहे हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल नहीं रहेगा। बट जैसे आपको कहीं से डायग्राम या शॉर्ट नोट्स के जरिए समझा रहे हैं तो वो आपको ज़्यादा हेल्प करेगा समझने के लिए, ठीक है। फिर आपको जैसे मैंने कहा ये दो चीज़ आपको करना है इन सारी चीज़ों के लिए। जो हो गया यहाँ पे हिस्ट्री हो गया, हिस्ट्री के लिए आपको ज़्यादातर मिडाइवल और क्या हो गया मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चंस पूछे जाने के चांसेस थे, क्योंकि आपको ऑफिशियल पेपर्स में भी वही गिवन है, ठीक है। फिर आपको क्या हो गया, यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया हुआ है, अगर आप सारे नहीं कवर कर पाते हो तो कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, हिस्ट्रिकल हिस्ट्रिकल अंडरपिनिंग्स हो गए, उनको आप पहले पढ़ लो, फिर उसके बाद बाकी के पढ़ लेना। कुछ इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ पे अंडरलाइन करके रखा हुआ है। जैसे करंट से मैंने आपको बताया था कि जो हो गया कमिटीज हो गए या फिर अवार्ड्स हो गए, फर्स्ट इन इंडिया, ये भी मैंने आपको पहले के वीडियो में बताया हुआ है, स्पोर्ट्स हो गए, समिट्स इवेंट्स हो गए, awards first in the world, जैसे मैंने आपको कहा जो भी पहली बार हो रहा है वो करंट अफेयर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमिटीज, स्पोर्ट्स और अवार्ड्स, ये सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक, ठीक है। तो इन इन चीज़ों को मैंने पहले आपको अंडरलाइन करके रखा हुआ है। अगर आपने पहले से कर रखा है तो ठीक है, नहीं किया है तो पहले इनको कर लो, बाद में जो भी बचेगा उनको कर लेना। क्या आपको पहले अंडरस्टैंड करना है, हर चीज़ को पहले समझो, फिर उसके बाद उनको हाईलाइट करना है जो भी आपने पढ़ा है, ठीक है। फिर उनको आपको हाईलाइट करना है जो भी आपने कवर कर लिया, कर लिया है। मान लो आपने इकोनॉमिक सोशल ये पार्ट का आपने क्या किया है, आपने यहाँ पे transfer of uses and transfer of resources इस पार्ट को आपने सर्च किया, इसको कवर कर लिया, तो इसको हाईलाइट कर लो। उस तरह से वो आपके किस चीज़ में हेल्प करेगा कि आपने एक चीज़ आपको रिलैक्सेशन मिलेगा कि एक चीज़ को आपने कवर कर लिया है और कम टाइम में भी हो जाएगा। जैसे मैंने कहा आपको ये चीज़ आपको सर्च करना है कि कहाँ से आपको पढ़ना है, कौन आपको अच्छे से समझा रहे हैं, तो ये टॉपिक आपका कवर भी हो गया और यहाँ से आपका समझ में भी आएगा कि इस चीज़ को आपने समझ लिया, ठीक है। बाकी अगर आप यूट्यूब से सर्च करके पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको क्या करना है, जहाँ से आपको ज़्यादा टाइम का वीडियो मिल रहा है वो नहीं देखना है, आपको सिर्फ आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना है, दस पंद्रह मिनट लगेंगे या फिर ज़्यादा भी लग सकते हैं, डिपेंड करता है चैप्टर्स के और टॉपिक्स के ऊपर। फिर उनके ऊपर क्वेश्चन सर्च करना है, क्रोम में सर्च कर सकते हो या फिर यूट्यूब से मिल रहे हैं तो वो भी कर सकते हो, फिर उनको प्रैक्टिस करना है। यही चीज़ आपको करनी है जो मैंने आपको कल भी बताया था, ठीक है। बाकी किस इसमें और कोई डाउट या क्वेरी हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। That's all for today, bye bye, take care.